हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है gk ocean YouTube channel पर। I welcome you all to GK Ocean YouTube channel. देखिए, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं computer के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट 110 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए, 2016 में 2016 में जो एनटीपीसी का एग्ज़ाम हुआ था वो 44 सेट में हुआ था और हर एक सेट में computer के दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आज हम इन्हीं क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, वीडियो थोड़ा लंबा होगा तो चाहे अगर आप वीडियो अभी देखें या बाद में देखें, बट ज़रूर देखें क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ठीक है, तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। देखिए, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, computer के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको किसी भी एग्जाम में देखने को मिल जाता है और ये पूछा भी गया है। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछा है computer किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है, तो ये कहा जाता है कंट्रोल यूनिट को। ठीक है, इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में सीयू कहते हैं। देखिए, जो computer का दिमाग होता है जिसको हम लोग सीपीयू कहते हैं, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसके पार्ट होता है एक सीयू। ठीक है, तो फिलहाल computer के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है, ये है कंट्रोल यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि निम्नलिखित में से computer का मस्तिष्क कौन सा है। अभी मैंने आपसे कहा था, ठीक है, तो ये होता है सीपीयू। फुल फॉर्म मैंने बताया था, इसको आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए फिर से सीपीयू का फुल फॉर्म। ठीक है, computer के जिन पार्ट्स को हम लोग छू सकते हैं वो कहलाता है हार्डवेयर, और जिन भागों को हम लोग नहीं टच कर सकते हैं वो कहलाता है सॉफ्टवेयर। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? ठीक है, आउटपुट डिवाइस नहीं है ये आपको बताना है। तो देखिए, जो स्कैनर होता है ये आउटपुट डिवाइस नहीं, ये इनपुट डिवाइस है। ठीक है, और बात करें प्रिंटर, प्लॉटर और स्पीकर, ये जो है आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, जो हमें रिजल्ट देते हैं, जैसे कि आप प्रिंटर से आप प्रिंट आउट निकलवाते हैं, स्पीकर से म्यूजिक मिलता है, तो ये सभी जो है आउटपुट डिवाइस हैं। बात करें स्कैनर की तो ये होता है इनपुट डिवाइस। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए, इससे पहले computer के क्वेश्चन के वीडियो चैनल पर अपलोडेड हैं, उनकी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है और कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो उन वीडियो को भी आप देख लीजिएगा, आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा वो। फोर्थ क्वेश्चन है आपके लिए, निम्नलिखित में से इनपुट डिवाइस कौन सा है? ठीक है, तो जो जॉयस्टिक होता है ये है इनपुट डिवाइस, और जॉयस्टिक को हम लोग कॉलम, कंट्रोल कॉलम भी कहते हैं। बाकी मॉनिटर हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, प्रिंटर, ये सभी जो है क्या है, ये सभी जो है आउटपुट डिवाइस है, और जॉयस्टिक जो है ये इनपुट डिवाइस है।
ये क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से computer के लिए कौन सा डिवाइस एक इनपुट डिवाइस नहीं है? ठीक है, नहीं है, ध्यान दीजिएगा। तो इस क्वेश्चन करेक्ट आंसर हो जाएगा मॉनिटर। ठीक है, मॉनिटर जो है ये इनपुट डिवाइस नहीं है, आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, बाकी कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, ठीक है, ये इनपुट डिवाइस है। देखिए इनपुट डिवाइस क्या होता है, जिनसे हम लोग computer को डेटा देते हैं वो हमारा इनपुट डिवाइस होता है। ठीक है, और जिससे हम लोग आउटपुट प्राप्त करते हैं, ठीक है, जैसे स्पीकर हो गया, मैंने आपको बताया स्पीकर से म्यूज़िक एंड प्रिंटर से आपको प्रिंट आउट मिलता है, तो वो सभी जो है आउटपुट डिवाइस होती हैं और मॉनिटर भी हमारी ये आउटपुट डिवाइस है। सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण स्टोरेज डिवाइस नहीं है? ठीक है, स्टोरेज डिवाइस जो है मॉडम स्टोरेज डिवाइस नहीं होता है। ठीक है, मॉडम का फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए, होता है मॉडुलेटर डीमॉडुलेटर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही answer. C D ROM, compact disc, C D का फुल फॉर्म होता है, रोम का होता है रीड ओनली मेमोरी। सातवां क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से computer का कौन सा भंडारण उपकरण यानी कि स्टोरेज डिवाइस अब प्रचलित में नहीं है, यानी कि अब इसका यूज़ नहीं होता है, तो ये है फ्लॉपी। ठीक है, फ्लॉपी का यूज़ अब नहीं होता है, पेन ड्राइव का यूज़ हम लोग करते हैं, हार्ड डिस्क का भी यूज़ होता है और सी डी रोम का भी यूज़ होता है, बट फ्लॉपी का भी यूज़ नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, computer के माउस का आविष्कार किसने किया था? तो ये क्या था, डगलस एंगलबर्ट के द्वारा। देखिए computer के फादर किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है चार्ल्स बैबेज को। नाइन्थ क्वेश्चन है आपके सामने, computer डैश के बिना काम नहीं कर सकते हैं। आपके सामने चार ऑप्शन है। तो देखिए computer, जैसे मैंने बताया कि computer के दिमाग हम लोग किसे कहते हैं, सीपीयू को, और computer सीपीयू के बिना काम नहीं कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी है हमारा सही आंसर। दसवां क्वेश्चन है आपके सामने कि computer की किस पीढ़ी में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक यानी कि मैकेनिकल भाषा का प्रयोग किया गया था? तो यहाँ पे हो जाएगा जो पहला जनरेशन था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन है यहाँ पे हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, दुनिया का पहला प्रोग्रामर किसे माना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और भी एग्जाम में पूछा गया है। तो दुनिया का पहला प्रोग्रामर माना जाता है एडा लवलेस को। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी है हमारा करेक्ट आंसर। जैसा कि आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन पूछा गया है दो बार एग्जाम में। ठीक है, एनटीपीसी के 2016 में ही। ठीक है, थर्टीन क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ओएस नहीं है? तो देखिए जो सी प्लस प्लस है ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये जो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। बाकी O S X, DOS, Windows seven ये ओ एस यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम है। फोर्टीन क्वेश्चन है आपके सामने, computer नेटवर्क के संबंध में टीसीपी का विस्तार यानी कि टीसीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये होता है क्या, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है हमारा सही आंसर।
पंद्रहवा क्वेश्चन है आपके सामने, कैप्चा डैश एक computer प्रोग्राम है। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा मानव इनपुट को मशीनी इनपुट से अलग करने के लिए। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इस समूह से संबंधित नहीं है? ठीक है, एक यहाँ से रिलेटेड नहीं है, आपके सामने चार ऑप्शन है। तो देखिए जो स्पैम है ये इनसे रिलेटेड नहीं है। ठीक है, जब अनवांटेड मेल्स आने लगते हैं ढेर सारे तो उसको हम लोग स्पैम कहते हैं। बाकी मालवेयर, फिशिंग, रैंसमवेयर ये एक दूसरे से रिलेटेड है, स्पैम ये अलग है। तो ऑप्शन नंबर डी है हमारा यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि वेब पेज डैश का उपयोग करके बनाए जाते हैं। वेब पेज किसका उपयोग करके बनाए जाते हैं? तो ये बनाए जाते हैं एच टी एम एल का यूज़ करके। एच टी एम एल इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये भी पूछा जाता है कई बार एग्जाम में। तो ये होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ठीक है, देखिए वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, computer शब्दावली में एम आई पी एस का अर्थ क्या होता है? तो ये होता है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड। कई बार ये भी पूछा गया है, M for million, I for instruction, P for per, S for second. ठीक है, एच टी एम एल तो आप लोग एकदम से याद कर लीजिएगा, ये बहुत बार पूछा गया है। निम्नलिखित में से किस उपकरण में जायरोस्कोप का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा option number B, computer mouse में। कंपाइलर क्या है? तो कंपाइलर होता है एक सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लॉग इन नाम और पासवर्ड का सत्यापन किस लिए किया जाता है? तो ये क्या आसान क्वेश्चन है, देखिए ये किया जाता है उपयोगकर्ता के प्रमाणन हेतु। ठीक है, वेरीफाई करने के लिए कि वही यूजर है। बाईसवां क्वेश्चन है, नेटवेयर एक computer नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसे डैश द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नोवेल, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। मैकेफे क्या है? देखिए ये होता है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। ठीक है, बहुत ही पॉपुलर है ये, तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। लैन का अर्थ क्या है? कई बार एग्जाम में पूछा गया है, लैन का अर्थ पूछा जाता है, वैन का पूछा जाता है। तो लैन का अर्थ क्या होता है? ये होता है लोकल एरिया नेटवर्क, और वैन का होता है वाइड एरिया नेटवर्क। ठीक है, ये भी आप लोग याद कर लीजिएगा। ठीक है, लैन का होता है लोकल एरिया नेटवर्क, वैन का होता है वाइड एरिया नेटवर्क।
अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित नेटवर्क टोपोलॉजी में से किसकी संचरण गति उच्चतम होती है? तो ये होती है किसकी? लैन की, ठीक है। लैन का फुल फॉर्म आप लोग बताइए, अभी जस्ट बताया मैंने आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, डब्ल्यू एल ए एन का पूरा नाम क्या है? तो ये होता है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, डब्ल्यू एल ए एन, ठीक है, लोकल एरिया नेटवर्क बता ही दिया मैंने, और डब्ल्यू से हो जाएगा यहाँ पे वायरलेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एम एस पावर पॉइंट में सभी स्लाइडों के फॉन्ट को दूसरे फॉन्ट में बदलने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कमांड दिया जाता है? तो ये क्या दिया जाता है? ये दिया जाता है format replace font. Option number D है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, इंटरनेट की किस दिग्गज कंपनी ने तेलंगाना में ग्रामीण सेल्फ हेल्प ग्रुप को सशक्त बनाने के लिए अपने उत्पादों का ऑनलाइन प्रचार करने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो ये की है फेसबुक के द्वारा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फिलहाल ये पुराना क्वेश्चन है पर आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय मूल के शिव अय्यादुरई, ठीक है, किसके आविष्कार से जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हुए हैं किसके? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए होगा हमारा सही हमारा आंसर। ईमेल, यहाँ पे ये भी आपसे कई बार पूछा जाता है, ईमेल में ई का फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये होता है इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक, अच्छे से याद कर लीजिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, आईपी पते के बिंदुसार दशमलव प्रारूप में हर सेट को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है ऑक्टेट, ठीक है। That is why option B is our absolutely correct answer. Next question is, firewall के संबंध में विषम कथन का पता लगाएं, यानी कि एक यहाँ पे गलत है, या आपको बताना है कि कौन सा गलत है। देखिए पहला दिया हुआ है फायरवॉल एक सॉफ्टवेयर हो सकता है, ये सही है। फायरवॉल एक हार्डवेयर हो सकता है, ये भी ठीक है। फायरवॉल सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का एक संयोजन हो सकता है, ठीक है। फायरवॉल आग से computer की सुरक्षा करता है, ये बहुत ही गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही answer. Next question is, Microsoft corporation की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 1975 में, ठीक है, 1975 में की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? Bill Gate and Paul Allen के द्वारा, ठीक है, ये इनके संस्थापक हैं, याद कर लीजिएगा ऑप्शन नंबर सी। विषम चुनना है आपको, स्पाईवेयर, रूट किट्स, रैंसमवेयर या एंटीवायरस। तो यहाँ पे हमारा एंटीवायरस जो है ये हो जाएगा अलग है, ठीक है, तो डी है हमारा सही आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एक एकीकृत एक एकीकृत परिपथ जिसे आई सी चिप भी कहा जाता है और एक छोटी प्लेट पर निर्मित इलेक्ट्रॉनिक परिपथों का एक समूह है जो डैश से बना होता है। तो ये होता है सिलिकॉन का बना हुआ, ठीक है? ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer में इस्तेमाल होने वाली इंटीग्रेटेड सर्किट यानी कि आईसी चिप्स बनाने में निम्नलिखित में से कौन से रासायनिक तत्व टेट्रावॉलेट उपधातु का इस्तेमाल किया जाता है? तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा सिलिकॉन। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश यानी कि यहाँ पे आपको बताना क्या होगा, एक यंत्र होता है जो डिजिटल जानकारी को एनकोड करने के लिए सिग्नल को मॉडुलेट करता है और संचारित जानकारी को डिकोड करने के लिए संकेत को डी मॉडुलेट करता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मॉडेम। जैसा कि मैंने बताया मॉडेम का फुल फॉर्म होता है modulator demodulator. Option number D है हमारा यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, कितनी बिट्स एक बाइट के बराबर होती है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए यहाँ से आपको कुछ चीज़ों को याद कर लेना है। देखिए एक बाइट में, एक बाइट में आठ बिट होती है, ठीक है, और चार बिट मिला करके क्या बनाते हैं, निबल। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। और एट बिट, ठीक है, eight bit, eight bit is equal to one byte, ठीक है, और वन बाइट में आठ बिट, ये तो ईजी हो गया। और फोर बिट मिला करके क्या बनाते हैं, निबल। ये आपको अच्छे से याद कर लेना, ये भी पूछा गया एग्जाम में। निबल वाला तो पूछा गया तो चार हो जाएगा निबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से computer मेमोरी का सबसे बड़ा साइज कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी योटा बाइट, ठीक है। योटा बाइट में एक हज़ार चौबीस जेटा बाइट होते हैं, ठीक है, जेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे छोटी इकाई की मेमोरी का नाम बताना है आपको। तो सबसे छोटी इकाई होती है क्या, टेराबाइट, अगर यहाँ पे बात की जाए तो, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा यहाँ पे सही आंसर इन चारों के कंपैरिजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी पुणे में विकसित भारत की सर्वप्रथम सुपर computer श्रेणी है? तो ये हो जाएगा परम। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत का पहला सुपर computer किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है परम आठ हज़ार को, ठीक है, Param eight thousand. C is our correct answer. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला सुपर computer है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा परम एट थाउजेंड। अभी हमने डिस्कस किया, एक ही क्वेश्चन को पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में एक फंक्शन के अंदर के दूसरे फंक्शन को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है नेस्ट फंक्शन।
फोर्टी नाइन क्वेश्चन आपके सामने, mobile operating system software Android OS 2007 में किस कंपनी ने विकसित किया था? तो ये किया गया था गूगल कॉरपोरेशन के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी है यहाँ पे हमारा सही आंसर। प्रश्न है आपके सामने, आईसीटी किसका संक्षिप्त नाम है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा information and communication technology, D है हमारा यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, डैश माइक्रोचिप्स बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। क्या किया जाता है? अभी मैंने आपसे डिस्कस किया था। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा सिलिकॉन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई एम एस एक्सेल वर्कशीट में स्तंभों का अधिकतम संख्या होती है, कितनी होती है? तो ये होती है टू की पावर एट, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक इस समूह से संबंधित नहीं है? एंड्रॉयड, बाडा, डॉस या सिम्बियन। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए डॉस ये होता है, ये जो है ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ठीक है, डॉस जो है ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, जबकि एंड्रॉयड, बाडा और सिम्बियन ये जो है क्या होते हैं, सॉरी डॉस जो है कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और एंड्रॉयड, बाडा, सिम्बियन जो है ये मोबाइल ओएस होते हैं, जिनका बाडा और सिम्बियन का अब ज़्यादा यूज़ नहीं होता है, ठीक है, प्रचलन में एंड्रॉयड है, ठीक है, डॉस जो है operating system, computer operating system होता है, ठीक है, तो ये अलग है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, लाइट पेन क्या है? ठीक है, लाइट पेन क्या होती है? लाइट पेन एक पेन एक इनपुट डिवाइस होती है, तो ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है, किसी भी सुरक्षित वेबसाइट के यूआरएल में सुरक्षा प्रमाण पत्र पैडलॉक का रंग क्या होता है? पीला, हरा, नीला या लाल? तो जो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हरा, ठीक है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक computer को संक्रमित करने वाला वायरस नहीं है? तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा ये हो जाएगा नॉर्टन, ये एंटीवायरस होता है, ठीक है, ये वायरस नहीं होता, ये एंटीवायरस होता है, तो डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है, चयनित पाठ्य की प्रतिलिपि यानी कि कॉपी करने के लिए कुंजी पटल पर किस कुंजी का संयोजन का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा option number C, control C, ठीक है। अगर कोई चीज़ आप सेलेक्ट करते हैं, मान लीजिए कि मैंने इसी को सेलेक्ट कर लिया, तो अगर आप कंट्रोल सी प्लस करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा आपका, ठीक है। फिर कंट्रोल we करके आप उसको पेस्ट कर सकते हैं कहीं पर भी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑफ साइट केंद्रों में संग्रहित डेटा तक पहुंच की इंटरनेट पर पाने को डैश के रूप में जाना जाता है। क्वेश्चन हम लोग फिर से पढ़ लेते हैं। ऑफ साइट केंद्रों में संग्रहित डेटा तक की पहुंच इंटरनेट पर पाने को डैश के रूप में जाना जाता है। तो ये हो जाएगा क्लाउडिंग कंप्यूटिंग, ठीक है, B is our correct answer. Next question है आपके सामने, डेटा रूपांतरण के साथ क्या सच नहीं है? तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए डेटा रूपांतरण के में क्या सच है ये भी जान लेते हैं। देखिए एक संस्करण से दूसरे संस्करण में अपग्रेड करना ये सही है। नेक्स्ट है एक लेगेसी सिस्टम से डेटा प्राप्त करना, ये भी सही है। अन्य मॉड्यूल से डेटा प्राप्त करना ये जो है गलत है, ठीक है। और यह मानक इंपोर्ट प्रोग्राम का उपयोग कर सकता है, ये भी सही है। क्वेश्चन है बैट डैश के लिए फाइल एक्सटेंशन होता है। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर होगा ये हो जाएगा बैच फाइलें, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एम एस एक्सेल में पूरी पंक्ति का चयन करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा option number B, shift plus space. Next question is किस नेटवर्क पर पहला एसएमएस भेजा गया था? तो देखिए वोडाफोन, ठीक है, वोडाफोन नेटवर्क पर सबसे पहले एसएमएस भेजा गया था और ये 3 दिसंबर 1992 में यूनाइटेड किंगडम में भेजा गया था, ठीक है। वोडाफोन 3 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे यूके में, ठीक है, सभी याद कर लीजिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संगठन द्वारा उसके कर्मचारियों के लिए अनन्य उपयोग के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले निजी नेटवर्क को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है इंट्रानेट, ठीक है। क्वेश्चन है निम्न में से कौन एक त्वरित संदेश एप्लीकेशन नहीं है? तो जो ये गूगल क्रोम है ये त्वरित एप्लीकेशन, त्वरित संदेश एप्लीकेशन नहीं है, ठीक है, तो C is our correct answer. Next question है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपग्रह सेवा प्रदाता है? तो जो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इंटेलसेट। देखिए यूथ सेट क्या है? देखिए यूथ सेट जो है इंडिया और रशिया का वैज्ञानिक शैक्षिक कृत्रिम उपग्रह है, ठीक है। तो फिलहाल जो हमारा क्वेश्चन है कि कौन उपग्रह सेवा प्रदाता है, तो ये है इंटेलसेट, तो ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर। क्वेश्चन है एक दोहरे घनत्व वाली 3.5 इंच फ्लॉपी डिस्क का भंडारण क्षमता कितनी होती है? तो ये होती है 1.44 एम बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इनमें से कौन सा डी बी एम एस का उदाहरण नहीं है? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये इसका फुल फॉर्म होता है। तो डी बी एम एस का जो उदाहरण नहीं है ये है ऑप्शन नंबर डी अपाचे, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर।
बी आई ओ एस का अर्थ बी आई ओ एस का कार्य क्या है? तो ये इसका कार्य क्या होता है? इसका कार्य होता है सिस्टम हार्डवेयर के पुर्जों को प्रारंभ करना, और इसका कभी-कभी फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो ये होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ये भी आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह का सदस्य नहीं है? यूनिक्स, एम एस डॉक्स, विंडोज और फायरवॉल। तो ये जो फायरवॉल है ये समूह का सदस्य नहीं है। यूनिक्स, विंडोज, एम एस डॉक्स ये कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपी एड्रेस का अभिप्राय क्या है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा एक संख्यात्मक नेटवर्क लेबल। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारा यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक एम एस एक्सेल शीट पर काम करते समय एक कक्ष में कोई फॉर्मूला दर्ज करने के लिए फॉर्मूला से पहले क्या आना चाहिए? तो ये आना चाहिए इज इक्वल टू, ठीक है, option number B is equal to. अगला प्रश्न है, जिसमें सभी नोट्स, कार्यस्थल और अन्य डिवाइस सीधे एक सामान्य केंद्रीय computer से जुड़े होते हैं, वह लोकल एरिया नेटवर्क क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है स्टार, ठीक है, option number C is our correct answer. अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सी एस एस फाइल विस्तारण सामान्यतः किस प्रकार की फाइल का संदर्भ होता है? तो ये होता है हाइपर टेक्स्ट संबंधित फाइल। तो ऑप्शन नंबर डी है यहाँ पे हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ट्रोजन एक प्रकार का है, क्या है? तो ट्रोजन एक प्रकार का मालवेयर है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी है यहाँ पे हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, computer शब्दावली में यूआरएल का विस्तार क्या है? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा uniform resource locator, option number D है हमारा यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अनचाहे ईमेल को सामान्यतः क्या कहा जाता है? मैंने आपसे डिस्कस किया था स्टार्टिंग में, तो ये स्पैम कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एम यू का विस्तार क्या है? फुल फॉर्म क्या है एम एम यू का? तो एम एम यू का फुल फॉर्म होता है मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट, ठीक है, बी है हमारे यहाँ पे सही आंसर। यू एस बी का अर्थ क्या है? तो यू एस बी का अर्थ होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। ए है हमारा करेक्ट आंसर। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानक विंडोज की कुंजी पटल पर कुंजियों की संख्या बताइए। फंक्शन की पूछ रहा है कि ये फंक्शन की कितनी होती हैं, तो ये होती हैं टोटल कितनी, ये होती हैं बारह। ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पे हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प द्वितीयक भंडारण उपकरण नहीं है? तो जो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रैम, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये भी आपको फुल फॉर्म याद कर लेना है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, एंड्रॉयड के विकास के लिए आधिकारिक भाषा कौन सी है? तो जो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा option number A Java. Unix operating system किसका ट्रेडमार्क है? तो ये है बेल लेबोरेटरीज का, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा बी हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब computer स्विच ऑन किया जाता है तब ऑपरेटिंग सिस्टम हार्ड डिस्क से मेन मेमोरी से लोड होता है, तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? कई बार पूछा गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है बूटिंग। ऑप्शन नंबर ए है हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ड प्रोसेसर का उदाहरण नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है ये पूछा है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी है हमारा सही answer, Microsoft Excel word processor का उदाहरण नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, नब्बेवां क्वेश्चन है, एनकोडिंग के संबंध में असंगत का पता लगाना है। तो देखिए, डेटा को किसी डेटा को अन्य किसी फॉर्मेट में रूपांतरण करना, ये सही है। नेक्स्ट है, कोडिंग डेटा को पुनः रूपांतरण, ये जो है गलत है। कोडिंग फॉर्मेट में वर्णों का एक क्रम में रखना, ये भी सही है। और इससे प्रोग्राम संकलन और निष्पादन में मदद मिलती है, ये भी सही है। तो जो असंगत है वो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा option number B. Next question है, शब्द हब के साथ क्या सच नहीं है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है, हब एक सॉफ्टवेयर है, ये गलत है, ठीक है। देखिए, नेटवर्क के संबंध में बात की जाए तो हब एक हार्डवेयर होता है जो डेटा को रिले करता है और इसे लैन के भाग को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो फिलहाल ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्विटर किसने संस्थापित किया था? तो ये किया था इवान विलियम्स ने, ठीक है, विलियम्स ने। ऑप्शन नंबर डी है हमारा यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, computer के संबंध में डब्ल्यू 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 का विस्तार क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट computer का एवरग्रीन क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, फेवरेट क्वेश्चन है। तो ये है वर्ल्ड वाइड वेब और इजी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer के संदर्भ में ऑनलाइन का अर्थ निम्न में से क्या नहीं होता है? तो जो नहीं होता मैं आपको सीधे बता देती हूँ। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो दिया हुआ है वो हमारा सही आंसर रहेगा, एक गैर कार्यात्मक इकाई में कनेक्टिविटी की स्थिति। तो ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर, बाकी ए सी डी सही दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से क्या समानता गणना नहीं कर सकता है? तो जो प्रिंटर है वो गणना नहीं कर सकता है, ठीक है। तो इजी क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर।
अगला प्रश्न है, computer के संदर्भ में बिट इसका संक्षिप्त नाम है किसका? तो ये हो जाएगा बाइनरी डिजिट, ज़ीरो और वन, ठीक है। One byte is equal to eight bit और four byte is equal to four bit is called nibble. One byte में आठ बिट होते हैं और चार बिट मिला करके निबल बनाते हैं। कई बार मैंने आपसे डिस्कस है क्यों किया, क्योंकि ये पूछा जाता है, ठीक है। तो फिलहाल computer के संदर्भ में बिट इसका संक्षिप्त नाम क्या है? Binary digit. नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक उपयुक्त चुन करके रिक्त स्थान भरें। चूंकि मोबाइल बैंकिंग का प्रचलन बढ़ता ही जा रहा है, भविष्य के वित्तीय लेन देन में डैश प्रौद्योगिकी पर आधारित होंगे, वायरलेस, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी है हमारा सही आंसर। सौवां क्वेश्चन है, सौवें क्वेश्चन पे हम लोग पहुंच गए हैं, तो आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में काम करते समय माउस को डैश क्लिक करने पर या डिफ़ॉल्ट रूप में डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे पैराग्राफ का चयन करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, ट्रिपल। क्वेश्चन हम लोग फिर से पढ़ लेते हैं अगर आपको डाउट हो। देखिए, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में काम करते समय माउस को ट्रिपल क्लिक करने पर यह डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे पैराग्राफ को चयन करता है, ठीक है। Different question but important question. ये क्वेश्चन अभी हमने डिस्कस किया था, रिपीट हो गया है। अगला क्वेश्चन है, कितने गीगाबाइट से एक टेराबाइट बनता है? तो 1024 गीगाबाइट से एक टेराबाइट बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को संपादित करते समय कॉपी और पेस्ट करने के लिए क्रमशः ये संयोजन प्रयुक्त होता है। देखिए, कंट्रोल प्लस सी से कॉपी होता है, कंट्रोल प्लस we से पेस्ट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, कोई व्यक्ति computer साक्षर कहलाता है यदि वह सक्षम हो केवल आवश्यक एप्लीकेशन को चलाने में। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलने वाले प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? तो ये कहलाता है कंपाइलर। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पेज पर वापस आने वाले यूज़र की पहचान के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रयोग किया जाता है कुकीज़ का, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है हमारा सही आंसर। वेब पेज पर वापस आने वाले यूज़र की पहचान के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? कुकी का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिकोड प्रदान करता है। तो देखिए जो यूनिकोड है वो प्रदान करता है प्रत्येक लैंग्वेज के सभी कैरेक्टर के लिए विशिष्ट code. Important question, option number A है हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, डैश एक सॉफ्टवेयर कोड है जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम इंस्टॉल करने के बाद उस प्रोग्राम से जुड़ी किसी समस्या को ठीक करने के लिए प्रयुक्त हो सकता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा पैच। ठीक है, देखिए पैच एक सॉफ्टवेयर कोड है जो सॉफ्टवेयर प्रोग्राम इंस्टॉल करने के बाद उसे उस प्रोग्राम से जुड़ी किसी समस्या को ठीक करने के लिए प्रयुक्त हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीवीडी इसका एक उदाहरण है। आपके सामने चार ऑप्शन है और यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा optical disc. Option number D है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायरोस्कोप के सिद्धांत का प्रयोग डैश में नहीं किया जाता। तो गायरोस्कोप के सिद्धांत का प्रयोग प्रयोग नहीं किया जाता इंकजेट प्रिंटर में। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है हमारा सही आंसर। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि एक बुनियादी computer सिस्टम की पेरिफेरल डिवाइसों में यह शामिल नहीं होता, सीपीयू, मॉनिटर, कीबोर्ड या प्रिंटर। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा सीपीयू। ठीक है, control processing unit also called as mind of the computer, computer का दिमाग। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है हमारा सही आंसर। तो यहाँ पे हमने computer के मोस्ट इंपॉर्टेंट लगभग 102 क्वेश्चन को डिस्कस किया है। फैक्ट भी मैंने आपको बताए हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा। इससे पहले computer के क्वेश्चन के वीडियोस और चैनल पर अपलोड हैं, उनकी एक प्लेलिस्ट भी बनी हुई है और कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अटैच कर दूंगी। Thank you so much for watching. Thank you.